राजिस्तान के लोग देवता तो आपके जो सेलेबस में कुछ रामदेव जी गोगा जी वगर वो लोग देवता में भी दिये गए और वो संतों में भी दिये गए तो अब हम देखते हैं राजिस्तान के पंच पीर तो राजिस्तान के लोग देवता देख रहे हैं उसमें सब भी राजस्तान के पंच पीर है तो आपकी आरबीएसी बोड की किताब में जो पंच पीरों की परिवासा दी गई यह वो क्या है धर्म धरा तता धेनू के लिए दरा के लिए धर्ती के लिए और धैनू याना गाय के लिए जिनोंने उंकी रक्षा के लिए जिन मापुष् कंजर करने के बाद धर्ड लडता रहा था हैं वह थे कल ला जी एक्ट रॉंफ देव जी के पिता की नाम बनेट में धो रामडे जी किसके समकालिन थे मलीनात्जी के रामदे जी के मंदिर देवल या देवरा क्यलाते है रामदे जी ने जीक्त समाते लिए 1408 लें नेजर क्या है रामदे जी की रात्री जागरन होता है वो जमा ब्यावले क्या है राम देव जी के बगतो तो आपके जो संत वाला टॉपिक है उसमें रामदेव जी गोगा जी वगर यह अलग से दिये गए तो अमने वहां पर भी पढ़ा है और हम यहां पर भी पढ़ा है तो यह पढ़ रहे हैं एक वार आपका रिवीजन और हो जाएगा ठीक है तो जाहिर पिरकिने कहा जाता है व जी के घोगा नव Vaijane नविकवाती बात्ष कृष्ण नम इस दिन गोगा जी मेला लगता है गोगा जी पिता जयवर जी इतकी के घ आंप बिद गोगा जी फ act mówi की नकीति ने ओई प्र वाली जाती है सुआएज श분 की रसा में तो था गोगा जी की ओली सांसुर में पूले लगते नियाश्ट है बिठ्व मेया कि रावले में किसी वीर्टा के बारे में बतायी गया है दो गाजी की ने जब्कि देवल चारणी की गायों को बचाय था पाबू जी ने लाचा गूज्री थी उनकी गायों को तो बचाय तेजा जीने और देवल चारणी की गायों को बचाई था पाबु जीने नेच्ट जी पर शर्ब गंस करते हैं करतें चित्र केंद है तेज़ा जी का पखेताः नागउर को कहते है तेजा जी के चबुत्रे को ठान तेजा जी के पुझारी को गोडिला कहते है तेजा जी के मंदिर है परबत सर नागोर में और बासी दुगारी बूंदी में तेजा जी की मित्यू कब हुई सुरसुरा किसंगड में हुई थी तेजा जी की मित्यू तेजा जी और गोगा जी सापों के देवता है नेश्ट है पाबु जी पाबु जी का ज यूटों के देवता प्लैक रक्षक आथा पाभूजसेक दूट Därzepाबुज़ी मुंतलदाने का आयर जबकि पाभु जी की फड़गातिय समय होता है वो हे और अंक्सराइब का नाम मलीनाच जी किस लोग देता ने बड़े इस्तर पर हरीकी इतन करवाय था मलीनाच जी महेवा के सैसक थे और उनकी रानी का नाम के था रूपा दे कुंड़ा पंत के प्रनेथा थे मलीनाच जी यहां तक तो आपन ने उसमें भी पढ़ लिया था संतों में अब हम आगे देखत की माता का नाम किया था सेटू गोटजर देव नाराण जी की पतनी का नाम था पीपल दे देव नाराण जी का मंदिर कहां इस्तित है आसेन बिलवाडा में देव नाराण जी के अनुयाई कौन है गोटजर जाती के लोग है नेक्स्ट है सबसे लंबी फढ़ किन किया है दे गुट्जर्जस जाती कि लोग किनका अवतार मानते हैं विश्णु का अवतार देवनार्याठ्द गांतीम समय करने निकट देहमाली इस्थान पर पहला पुजारी उनका पुत्र ही था उनका नाम था बीला याश्टे देव नारायन जी का मुख्य मंदिर है वो कहा है आसिन भीलवाडा में है आसिन भीलवाडा के निकट सवाई बोच इस्तान पर है तो देव नारायन जी का मुख्य मंदिर आसिन भीलवाडा के निकट सवाई बोच नामक इ बापनी जोदपूर में हैं, लोगों की सायता करने के कारण लोग देटा के रूप में प्रसिड हुए, मेहा जी मांगलिया जेसल मेर के राव रनक देव से यूद करते वे वीर गति को प्राप्त हुए मेहा जी मांगलिया राव चुंडा के समकालिन थे हडबू जी का जन्म हुआ पुंडेल नागोर में हुआ हडबू जी के पिता कौन थे मेहा जी सांखला थे हडबु जी का मुख्य मंदिर कहा है बैंगटी फलोदी में तो आपने देखा मेहा जी का तो कहा था मेहा जी का तो बापनी में था ठीक है कहा बापनी और जबकि हडबु जी का है वो है बैंगटी में यह दो यार रखना तो मेहा जी को तो कहा था बापनी में और जो हडबु गुरु बालिनाच जी, हडबु जी तथा रामदेव जी आपसमें दोनों क्या थे? मौशेरब आई थे? राव जोदा को मंडोर को मेवाड से मुक्त करवाने का आसिर्वाद किनों ने दिया था? हडबु जी ने दिया था? किस लोग देता की पत्नी सती नहीं हुई थी तो ऐसे कौन से लोग देता थे जिनकी पत्नी सती नहीं हुई थी वो है हडबुजी, हडबुजी की पत्नी सती नहीं हुई थी किस लोग देता की गाड़ी की पूजा की जाती है भूरिया बाबा या गोतमेश्वर महादेव किनके आ रहाती है गोड़वार के मेनाओ के अलम जी का धोरा कहां इस्थित है बाड मेर में और यह जेतम लोट राठोड उनका असली नाम है बाड अलम जी का धोरा उनका असली नाम क्या है फिया जेतमलुट राठोड। नेक्ष्ण हम देखते है तलवी नाजी का जो मुखेस्तान कहाई पंचोटेफैंग जालोर में मली नाज जी का कहा है व। वह को hard मेर में तो अलग लग है एक तो है तलवी नाज जी और एक हैम मली जी तो तरली नातर जी का तो कहा है पन्चोटा गाउं जालोर में जबकि Malti मलीनात जी का तिल्वार्ड-बार्ड-मेर में यह तो क्या हो गए राजस्तानकी लोक देविया तो सबसे पहले हम देखते है केला देवी किला देवी माता का मंदिर कहा है करोली में और ये काली सील नदी के किनारे पर इस्तित है कौन सी काली सील है काली सील नहीं है काली सील है ठीक है तो इसको सही करना ये कौन सी नदी की किनारे है काली सील नदी के किनारे इस्तित है और तिकुट परवत पर इस्तित है नेस्ट हम देखते हैं, इस मंदिर में क्या है, महालक्षमी तथा चामुंडा माता की प्रत्तिमाए है, केला देवी को किनका आउतार माना जाता है, महालक्षमी का आउतार माना जाता है, केला देवी किनकी कुल देवी है, करोली के यदूबंसी राजपरिवार की कुल देवी वह है मंजीरा दूसा क्या आ गया जो पाबू जी की फट घाते समय यह कौन से वाधरी इंत्र बजाएज़étais लंगूर यह गीप किस वाध exec बजाए जाता है वह अलगोज़ा त्यक्षgo यह तिन आथ रखना ल्गोज़ के है मन्दिर का निर्मान करायता कुच्छवा सासक दुलalt रायन najwię जंइगा करनी माता का मंदिर कहें सफेज दिखाई देता है उगोर ये उन्हें लगता देङक्स हम देखता है, ऐसी लोख मनेता है, कि चुरू के डंदू गाव Riband, उसमें दो भाई में थे लिए जीन हम दीटे माता का मंदिर कहें बासवाड़ के उम्राई गावन में, तो त्र्पुरा सुन्दरी माता का मंदिर है वासवाड़ा के उम्राई गाँ में, तृपुरा सुन्दरी माता को अठारा बुचववली देवी है, तृपुरा सुन्दरी माता को जगत का बीच परम सिव का दरपन या तिपुर सिव की भारिया भी कहा जाता है नेक्स्ट हम देखते है पांचाल समझ की कुल देवी कौन है वो है पूरा सुन्दरी माता नेक्स्ट है सीतला माता को क्या का जाता है सेडल माता मामाई माता तो था मातर रक्षी का देवी भी का जाता है सितला माता का मंदिर कहां इस्तिता है वो है चाक्सु-जैपूर की सील डूंगरी परिस्तित है तो सितला माता के मंदिर का निर्मान मादो सिंग ने करा आता तो ब्याल काडी मेला का समुढ यह नहीfully कि इसले जाता थे तो वो थे हड़्भू जी ब्यालगाडी मेले के संबंद है सीतला माता से ये पूछा गया था एक वार प्रशन कौन सी लोग देवी है जिनके खंडित मूर्ती की पूजा की जाती है वह सीतला माता चेचक नेवारक देवी कौन सी है सीतला माता शीतला माता का वहन क्या है? गदा सीतला माता की पुजारी कौने कुंबार जाती के लोग नाश्टम देखते हैं चेत्र किष्ण सब्तमी और अश्टमी को सीतला माता की पूजा की जाती है इस दिन ठंडा बोजन या जिसे बाश्योडा कहते है वो खाते है तदी मती माता का मंदिर कहा है गोट मांगलोद नागोर में जिलानी माता का मंदिर है बहरोड अलवर में नेक्ष्टम देखते है आई माता आई माता का मंदिर कहा है बिलाडा जोदपूर मेस्तित है आई माता है आई माता का मंदिर कहा है बिलाडा जोदपूर मेस्तित है समाज की स्माज की किलधी है यह पूछा गया ता एक वार प्रशन तो कि Firstly किलधी है यह पूछा किया था टौक सुछाली माटा की समाज की natury सुगाली माता उत दस सीर और 54 हात है। इनकी मूर्ति पाली के संगरालय में रखी है। नैस्ट है चौषंत का मनित कहा है। चौत का बरवाडा स्वाई माधोपूर में चौत माता कंजर जाती की कुल देवी है तो चौत माता किसकी कंजर जंजाती की कुल देवी है केवाय माता, केवाय माता का मंदिर है किंशरिया नागोर में, इस मंदिर का निर्मान कराया था चचदेव ने, छीक माता, छीक माता का मंदिर है जैपूर में, आवरी माता, आवरी माता का मंदिर है निकुम्ब चित्तोड में, कहां हिस्ती थे, कहां हिस्ती थे, निकुम्ब किस्ट तेता है गेर माता एक मात लोक देवि जो की बिना पति के सत्य वी वो थी गेवर माता क्यों है गेवर माता नेका पुछा गया था नियानशट है सीलेवि माता शीटला मात अलग है और शीले दिलेव अलग है मानसियब तत्मने और वो उनकी मूर्ती कहां से लाय थे बंगाल से ले करके आय थे तो सीला देवी है आमेर के कच्छवावंस की इस्ट देवी है इनका निर्मान मानसियब तत्मने करवाय था और इनकी मूर्ती बंगाल से ले करके आय थे किस देवी को ड्याई प्याला सराब चटती है वो है सीला देवी माता जिनका मंदिर कहा है जैपुर में नेश्ट हम देखते हैं जैपुर आमेर में है नेश्ट है आसापूरा माता आसापूरा माता को क्या भी का ज़ता है महोदरी माता या महिश्या सुर मर्दिनी का ज़ता है इनका मंदिर कहा है जालोर के मोदरा नामकिस्तान में जालोर के सोनगरा चहवानों की कुल देवी है आसापूरा माता नागने ची माता जोदपुर के राटडों की कुल देवी है और ये अठारा बुजावाली देवी है सक्राय माता का मंदिर जुनजनु के उद्यपुरवाटी में और ये खंडेल वालों की कुल देवी है तो सक्राय माता किन की कुल देवी है? खंडेल वालों की कुल देवी है Next हम देखते है स्वांगिया माता स्वांगिया माता है जेसल मेर के बाटियों की कुल देवी है तो स्वांगिया माता किन की कुल देवी है? जेसल मेर के बाटियों की कुल देवी है इन्हें आवड माता, आयड माता या हिंगलाज माता का ही अवतार मना जाता है तो स्वांगिया माता को आवड माता, आयड माता या हिंगलाज माता का ही अवतार मना जाता है नेक्ट है सुगन चिडी का स्वरुप किने माना जाता है आवड माता को मना जाता है जेसल मेर के बाटियों द्वारा पूजा की जाती है किन देवियों की आवर्ड माता या आयर्ड माता की हिंगलाज माता की स्वांगिया माता की कौन-कौन सी देवियों की पूजा की जाती है एक तो आवर्ड माता या आयर्ड माता नेक्स्ट है हिंगलाज माता, तीसरी है स्वांगिया माता, इन देवियों की पूजा की जाती है, जिसल मेर के बाटियों द्वारा, नेक्स्ट है तन्नोट माता, तन्नोट माता का मंदिर कहा है, इस्तिता है, जिसल मेर मेर में, और थार की वैसनों देविय किने का जाता है, त बाण माता को क्या भी काजता है ब्रमानी माता तो इनका मंदिर है ये उदेपूर के सिसोर्थ्या की कुलगेलिव inhib men time limit in हैं मंदिर है चत चीत्तोड में नколь sólo Wikipedia ब्रह्मानी माता का मंदिर कहा है मेरांगर जोदपूर में है और यह प्रतिहारों की कुल देवी है ज्वाला माता का मंदिर कहा है जोबनेर जैपूर में है और यह खंगारों की